दोस्तों, इस समय ब्लॉगिंग का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने vlogging channel को कैसे ग्रो कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते, मैं धर्मेंद्र आपका स्वागत करता हूं creatorvalley youtube channel में। जिस तरह से 2015 के बाद से टेक का बहुत ज़्यादा क्रेज था, एक ट्रेंड था कि सभी लोग टेक चैनल स्टार्ट करना चाहते थे, उसी तरह से प्रेजेंट टाइम में vlogging channel सब लोग स्टार्ट करना चाहते हैं। आप किसी भी यूट्यूब क्रिएटर को देख लीजिए, उसके पास एक vlogging channel जरूर रहता है। अगर नहीं भी रहता तो उसके अपने मेन चैनल पर वो ब्लॉगिंग के वीडियोस जरूर डालता है, एक दो तो पक्का ही डाल देता है। यार देखो, अगर आपके पास ऑलरेडी कोई चैनल्स है, वो किसी भी नीच या किसी भी कैटेगरीज का हो, उसके बाद आप अपना ब्लॉगिंग का चैनल स्टार्ट कर रहे हो, तो उस चैनल को ग्रो होने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि आपकी जो मेन ऑडियंस होती है वो आपके vlogging channel को सपोर्ट कर देती है, जिससे कि आपका vlogging channel तेजी से ग्रो हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास कोई भी youtube चैनल्स नहीं है और आप चैनल स्टार्ट करना चाहते हो, वो भी ब्लॉगिंग का चैनल, तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में सारी चीजें कवर करने वाला हूं ए टू जेड की आप एक vlogging channel kaise grow कर सकते हो। यार देखो, सबसे पहले आपको स्टार्ट करना होगा, जस्ट do it. Then इसके बाद की सारी प्रोसेस स्टार्ट होती है। आपको थोड़ा बहुत रिसर्च करना होगा कि आपका फैशन क्या है, आपको कौन सा काम करने में मजा आता है, जिसको आप इंजॉयमेंट के साथ उस काम को करते हो, तो आपको ये थोड़ा सा रिसर्च करके ढूंढना पड़ेगा अपने आप में। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप ब्लॉगिंग का चैनल स्टार्ट कर रहे हो तो आपको फिगर आउट करना होगा कि आपकी टारगेट ऑडियंस कौन है। सेकेंड पॉइंट है दोस्तों, स्टोरी टेलिंग। यार किसी भी ब्लॉगर के लिए या vlogging channel पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्टोरी टेलिंग, और सबकी अपनी अपनी स्टाइल होती है स्टोरी टेलिंग करने की। तो ये चीज आपको स्टार्टिंग से समझना होगा और अपनी स्टोरी टेलिंग इंप्रूव करनी होगी। यार यहाँ पे जो ब्लॉगर्स गलती करते हैं वो दूसरों को देखते हैं, यानी अपने फेवरेट क्रिएटर को देखते हैं और उनकी स्टाइल को कॉपी कर लेते हैं। आपको किसी भी क्रिएटर की स्टाइल को नहीं कॉपी करना है। हाँ, उनके वीडियोस देख के वहां से आप आइडिया ले सकते हो, लेकिन उस आइडियाज को अपने अकॉर्डिंग अपने स्टाइल में रिप्रेजेंट करना है, तभी लोग देखेंगे। अदरवाइज आपको देखने से अच्छा है लोग उनको ही ना देख लें। तो आपको ये बात स्टार्टिंग से ध्यान में रखनी चाहिए। मैं भी ये आपको बोरिंग लग सकता है, लेकिन ज्यादातर ब्लॉगर ये गलती करते हैं, तो प्लीज आप ये गलती मत करिएगा, कॉपी पेस्ट ना करिएगा। स्टोरी टेलिंग में आपको कुछ बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। आपको अपने स्टोरी टेलिंग की पूरी रोड मैप पता होनी चाहिए कि आप अपने स्टोरी में कैसे वैल्यू डिलीवर करोगे, आपकी स्टोरी की मेन वैल्यू क्या है। अब यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, एक रिलेशनशिप वैल्यू। बेसिकली आपके स्टोरी टेलिंग में एक रिलेशनशिप वैल्यू होनी चाहिए जिससे कि लोग आपके स्टोरी के साथ आपके साथ आसानी से जुड़ सकें। दूसरा है हुक वैल्यू। किसी भी क्रिएटर के लिए हुक वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसके वीडियोस में, क्योंकि दोस्तों आप अपने वीडियोस में ऑडियंस को अपने हुक के ही थ्रू रोक सकते हो, तो इसलिए हुक को भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हुक पे काम करना चाहिए और इसे इंप्लीमेंट भी करना चाहिए। बहुत से ब्लॉगर या क्रिएटर ये गलती कर देते हैं कि वो अपने वीडियोस में हुक का इस्तेमाल ही नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वो संघर्ष करते रहते हैं कि हमारा वीडियोस रैंक क्यों नहीं कर रहा है, यानी हमारा वीडियोस ग्रो क्यों नहीं कर रहा है। तो प्लीज आपको हुक पे भी काम करना चाहिए।
हुक एक ऐसा पॉइंट है जिससे कि लोग एनर्जेटिक रहते हैं, आपकी वीडियोस को एंड तक देखते हैं। अगर आप इन सारी चीजों को ध्यान में रख के ब्लॉगिंग करते हो तो डेफिनेटली आप एक ऐसे बंदे होते हो जिनकी ज्यादा संभावना होती है कि उनका चैनल फास्ट ग्रो करेगा। नेक्स्ट पॉइंट है कंसिस्टेंसी। दोस्तों किसी भी क्रिएटर या किसी भी ब्लॉगर के लिए कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कंसिस्टेंसी का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि आप डेली वीडियो अपलोड करो, ये आपकी पर्सनालिटी पे डिपेंड करेगा कि आप डेली वीडियोस अपलोड कर सकते हो या वीक्स में वीडियोस अपलोड कर सकते हो, इसमें कितने वीडियोस अपलोड कर सकते हो, मंथ में वीडियोस अपलोड कर सकते हो या ईयर में वीडियोस अपलोड करते हो। ये डिपेंड होगा कि आपकी पर्सनालिटी क्या है, आप किस टाइप के कंटेंट अपलोड कर रहे हो। लेकिन प्रेजेंट टाइप के सिनेरियो की बात करते हैं तो जस्ट अगर आपने अभी vlogging channel स्टार्ट किया है तो कम से कम वीक्स में आपको दो या तीन वीडियोस अपलोड करने चाहिए। और दोस्तों ब्लॉगिंग में आपको अपनी पर्सनालिटी जरूर दिखाना चाहिए, आपको अपनी फेक पर्सनालिटी नहीं दिखानी है। जो सभी ब्लॉगर्स गलती करते हैं या सभी क्रिएटर ज्यादातर गलती करते हैं कि वो अपनी एक्चुअल पर्सनालिटी को हिडन कर लेते हैं, वो कैमरे के सामने अपनी दूसरी पर्सनालिटी दिखाने की कोशिश करते हैं जिससे कि ऑडियंस आपके साथ रिलेट नहीं कर पाती है। तो प्लीज अपनी पर्सनालिटी एक्चुअल में जो आप हो वही आप अपने ब्लॉगिंग के थ्रू दिखाइए, क्योंकि लोग आपकी लाइफ स्टाइल देखना पसंद कर रहे हैं ब्लॉगिंग में। नेक्स्ट पॉइंट है वीडियो एडिटिंग। आपके वीडियोस की एडिटिंग जितनी ज्यादा अच्छी होगी आपका वीडियोस उतना अच्छा परफॉर्म करेगा। इवन दोस्तों वीडियो एडिटिंग के थ्रू आप 70 टू 80% अपनी वीडियोस क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो। तो आप इस बात से समझ सकते हो कि किसी भी क्रिएटर के लिए वीडियो एडिटिंग कितना इंपॉर्टेंट होता है उसके वीडियोस के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों थंबनेल और टाइटल। दोस्तों आप जितनी मेहनत करते हो ब्लॉगिंग करने में, उससे या उससे कहीं ज्यादा आपको मेहनत करनी चाहिए थंबनेल और टाइटल बनाने में। दोस्तों आपका थंबनेल और टाइटल ऐसा होना चाहिए कि लोग देख के क्लिक करें, यानी आपका टाइटल और थंबनेल दोनों क्लिकेबल होना चाहिए। आपको अपने आप से पूछना है क्या इस थंबनेल को देखकर मैं क्लिक करूंगा, इस थंबनेल को देखने के बाद मैं बोर तो नहीं हो रहा हूं, या टाइटल को पढ़ने के बाद मेरे मन में क्यूरियोसिटी उठ रही है कि नहीं इस वीडियो को क्लिक करने के लिए। तो आपको कुछ इस टाइप के अपने माइंड्स में थॉट्स लेके आना है और उसके बाद टाइटल और थंबनेल डिजाइन करना है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अदरवाइज आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाती है अगर आपका टाइटल और थंबनेल अच्छा नहीं होता है तो। आप किसी भी क्रिएटर को उठा के देख लो, आप उनके वीडियोस को क्यों क्लिक कर देते हो? क्योंकि उन्हें लगता है ना कि एक सस्पेंस होता है, एक क्लिकबिलिटी दिखती है उनके थंबनेल और उनके टाइटल में, जिसे आप देखने या पढ़ने के बाद क्लिक करते हो। तो आपको ये काम करना है, ये एक दिन में नहीं होता है, ओवर अ नाइट नहीं होगा, आफ्टर अ टाइम डेफिनेटली ये सारी चीजें आने लगती हैं, आपको आ जाएंगी। तो ये सारी चीजें आपको सीखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स थे, अगर आप यहां तक वीडियोस देख रहे हो तो डेफिनेटली आप इसे इंप्लीमेंट करोगे। I hope दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव हो या आप किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूले, जिससे हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, have a smile.